वेलिकम तो दे वर्ड आप्मेटिक्स आप जो हम टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो जैट इस वन अप दो पूर्टन टॉपिक ए ऑफ मेतमेटिक्स घेटेटिस तो यह आपका वर्ड मैट्राइस जो है यह जबके इसका सिंगिलर होता है मैट्रेक्स ठीक है तो मैट्राइस को समझने के लिए हम क्या करते हैं उसको समझने से पहले यानि मैट्राइस की डेफिनिशन से जाने से पहले हम एक प्रॉब्लम ले लेते हैं ठीक है स्ब्रिकरेंगे यह कंपानी वो سप्लाय कर yards लिकेंड है अपने दो plastics वार CLP सप्लाय करते हैं इसका प्रोदक्ट सब्सक्राइब को 30 इंप लिड्टरीग नियुस yoga प्रोडक्ट जो है पी टू सी वन को और फिटी यूनिट्स देती सी वन को अब हम क्या करते हैं यह जो आपकी इंफोर्मेशन है को हम किसी सिस्टेमेटिक वे से लिखना चाहते हैं ठीक है फॉर जेंपल मैं कह रहा हूं कि मेरी कंपनी पी वन है और पी टू है यह मेरी कंपनी यह मेरा कस्टूमर सी वन है कस्टूमर सी टू है अब कंपनी पी वन ने यह कंपनी ने यह कंपनी ने पी वन प्रोड़ेक्ट। चीवन को कितने दिये देखें आपके पास जो है अ है जो यह प्रोड्रेक्ट कमपनी ने दिय को दिये हैं और जबके 50 units दिये हैं C2 को ठीक है तो मैंने यह information जो वर्डिंग लिखी हुई थी मैंने वर्डिंग से हटा के यहां लिख ली तो देखें यहां जो है मैंने अभी इसको में तो रहा अच्छा करने के लिए मैं यह यह bracket लगा रहा हूं जिसको हम square bracket कहते हैं ठीक है तो देखें यह हमें क्या information देरा कि प्रॉड़क्ट P1 जो है 20 मिले हैं C1 को और प्रॉड़क्ट P1 जो है 30 मिले हैं C2 को सिमी लाली जो प्रॉड़क्ट P2 है वो 25 मिले हैं C1 को और प्रॉड़क् आसान is compared to the wording which is written in English वाइट तो इसलिए जो है यह मैटाइस हम यह जो है हम information को आसान कहने के लिए हम इस notation में लिखते हैं जो आपका एक example है मैटाइस का ठीक है तो अब आ जाते हैं मैटाइस में आपके मैटाइस क्या होता है उतकी definition को देख लेते हैं in mathematics matrix is an arrangement of objects numbers और variable देखें यह numbers के हमने arrangement की है न in the form of rectangular array यह देखें रे जो है इस आपको कौन कर शी हो यह भी आपकी आरे है कि कि इससे आपको horizontal दिखाई दे रही है और यह भी आपकी आरे है जो आपको vertical दिखा रही है दे रही है उसको हम rectangular array हम कह रहे है यानि square के form में यह लाज़नी नहीं है और हो यानि ऐसा नहीं है कि आपके square के form में हो rectangular हो सकता है यानि कोई मेरे पास ऐसे भी हो सकता है तो 2, 3, 4, 5, 8, 9, 3, 2 ठीक है तो यह सम्हाव rectangle की shape दिखा रहा है ना कि square की shape दिखा रहा है जबकि यह square की shape दिखा रहा है ना परलम वरके यह जो shape रेक्टेंगल की shape दिखा रहा है तो rectangular हम एक array लिखते हैं इस elements are written in the square बेलकिल इक definite order एक कास किसम में इसके elements को लिखते हैं जिसे मैंने आपको लिखके बता है यानि distance से लिखते हैं के बीच में खाली space छोड़ते हैं और इससे भी elements के बीच में कुछ खाली space छोड़ते हैं ठीके एक definite order से definite तरीके से लिखते हैं ठीके और इनको लिखते हैं दो square bracket के बीच में ठीके और आपकी कौन सी आ रहे है रेक्टेंगुलर आ रहे है तो यह आपका क्या हुआ मैट्रिक्स हुआ ठीक है मैट्रिक्स क्या होता है एक arrangement होगी और जोट की इन दो फॉर्म रेक्टेंगुलर रहे है उसके elements को हम स्कार्डेकर में लिखते हैं उसके बाद हम आजाते हैं notation मैट्रिक्स को हम कैसे represent करते हैं मैट्रिक्स को हम आम तोर पे जो है यानि मैट्रिक्स को हम जो है capital A, B, C and so on up to capital Z यानि capital A, B, C के letters से हम मैट्रिक्स को represent करते हैं इसके बाद है यानि मेरे पास मैट्रिक्स को एक्जेंपल मेरे पास मैट्रिक्स है तो मैट्रिक्स की notation क्या है कि मैट्रिक्स को हम capital जो है letters A, B, C से show करते हैं उसके बाद है order of the matrix ठीक है अब हम इसके बाद देखेंगे मैट्रिक्स का order जा होता है तो मैट्रिक्स के order को समझने से पहले हम यह समझते हैं मैट्रिक्स जो है उसकी बनावत में कौन कौन सी चीज़ें होती है मैट्रिक्स लिख रहा हूं मैट्रिक्स लिख रहा हूं मेरे पास है 8, 3, 9 और 3, 4 मेरे पास है negative 7 ठीक है जो आपकी horizontal line होती है इसको matrix में कहते हैं है rows और यह आपकी vertical जो lines होती है matrix में हम इसको कहते है columns ठीक है तब देखें इसमें rows कितनी है यह first और यह second इसमें rows कितनी है two rows है इसमें column कितने हैं देखें one two three इसमें column कितने हैं इसमें three column है तो अगर आपके पास कोई भी matrix दी हुई हो आप उसमें यह बताएं कि इस matrix में rows कितने हैं तो उसको कहते है order of the matrix और इसको लिखते कैसे हैं उसको old इससे लिखे और B यानि order of B matrix तो order of किसी matrix for example अगर आपके पास कोई भी matrix लिया हुआ तो उसका order इससे लिखते है आर बाइसी का मतलब है rows into the column ठीक है इसमें कितनी rows है इसमें आपके पास two rows है इसमें columns आपके पास कितने हैं तो इसको पढ़ते हैं आर बाइसी का मतलब है two rows और three columns ठीक है first we write rows then we write columns ठीक है तो इसको कहते है order of the matrix ठीक है अच्छा आर बाइसी का मतलब यह नहीं है two multiply by three two multiply by three is equal six कर दे नहीं यह सिर्फ लिखने का एक तरीका है ठीक है जिसका मतलब है कि first number आपको बताता है number of rows second number आपको बताता है number of columns ठीक है अब हम इन सारे जो आपके पास matrix हैं उपर दिये हैं इनकी हम रोज और column find करते हैं देखें इसमें row कितनी है ऐसी one ठीक है और देखें इसमें column कितने है horizontal vertical यह first और second आपके पास इसमें कितनी row है एक row और two columns सही है इस order of matrix A क्या होगा यहां आपके पास one row है और column कितने है two इसमें देखें आपके पास row कितनी है two rows और column कितने है two column ठीक है तो order of matrix B क्या होगा two rows and two columns यहाँ जैन में देखें आपके पास देखें रो कितनी है one or two two rows है ठीक है और column कितने है आपके पास एक ही column है तो order of metrics z क्या होगा order of metrics z होगा आपके पास कि आपके बास two rows है और one column है ठीक है इस तरह किसे हम order of the metrics find करते हैं कि उमीद है कि आपको यहां तक समझ में आ गया होगा जादा जो है इंशाला फिर नेक्स वीडियो में डिसक्स करें